हेलो, इस लॉकडाउन में आपका फिर से स्वागत है और घर बैठे आप पढ़ रहे हैं ट्वेल्थ साइंस का ये आठवां चैप्टर अपना केमिस्ट्री का D and F block. D and F block, D and F block को अपन इलेवेंथ क्लास में ही इसके तत्वों को, इसके सिंबल्स को, इसके नाम को अच्छे से पहचान चुके हैं। आज हम इनकी प्रॉपर्टी पढ़ेंगे क्योंकि अपन ने इलेवेंथ क्लास में एस एंड पी ब्लॉक की प्रॉपर्टी पढ़ी है, पी भी पूरा नहीं पढ़ा था, इसके बाद पी भी पढ़ेंगे अपन। तो डी एंड एफ ब्लॉक जो एलिमेंट्स हैं उनका बहुत ही छोटा चैप्टर है। मैं तो मैं ये मानता हूँ कि इस बुक के अंदर सबसे छोटा चैप्टर जो है वो इसी का है, सबसे सिंपल वाला जो चैप्टर है, और बहुत अच्छे जो इसके नंबर आते हैं वो इस चैप्टर में से अच्छे नंबर आते हैं। ठीक है, इस चैप्टर के तीन नंबर गरीब से गरीब बच्चा भी तीन नंबर जरूर लाता है। ठीक है ना, मेरा मतलब समझ गए मैं आप क्या कहना चाहता हूँ। यानी कि इस चैप्टर में किसी के तीन में से तीन नहीं आए वो तो थोड़ा सा सोच लेना। बहुत अच्छा चैप्टर है, ध्यान से पढ़ो, मज़ा आ जाएगा इस चैप्टर में। साथ साथ नोट्स बनाते रहो, प्रॉब्लम्स आए जहाँ प्रॉब्लम्स, मेरे ख्याल से इस चैप्टर में प्रॉब्लम आनी नहीं चाहिए, फिर भी एक्स वाई जेड जो भी प्रॉब्लम आए आप बिल्कुल बेझिझक डिस्कस कर सकते हैं अपने व्हाट्सएप पे। ठीक है, अब देखो डी एंड एफ ब्लॉक में आपको पहले अपन सिर्फ डी ब्लॉक की बात करें, मेरे पास यहाँ एफ ब्लॉक भी है, आगे जाके इसके बारे में अपन सब कुछ पढ़ेंगे, ये आप इंडेक्स अपन जानते हो। इस डी एंड एफ ब्लॉक में आप दो चीज़ें ज़रूर जानते होंगे। डी ब्लॉक एलिमेंट्स के अंदर कौन सी चीज़, जो डी ब्लॉक एलिमेंट होते हैं उनको अपन ट्रांजिशन मेटल बोलते हैं, संक्रमण तत्व बोलते हैं, कोई परवाह नहीं। लेकिन आज तक अपन ये मानते आए हैं कि सारे के सारे ही संक्रमण तत्व होते हैं, लेकिन हम आज आपको ये बताएंगे कि ये डी ब्लॉक में हैं कौन-कौन, जिंक, कैडमियम और मरकरी, लेकिन फिर भी हम बोलेंगे कि ये संक्रमण तत्व नहीं है। आज तक हम सोच रहे थे कि ये भी संक्रमण तत्व है, नॉलेज ऑफ जो अपना टेंथ तक का नॉलेज था उसमें अपन यही मानते थे, लेकिन शायद इलेवेंथ में भी ये कहीं ना कहीं बात आई थी कि इनको अपन संक्रमण तत्व नहीं कहते हैं। आज फिर हम सोच, आज अपन बताते हैं कि ओरिजिनल रियल में देखा जाए तो संक्रमण तत्व फिर होते कौन से हैं, इस बात की चर्चा करते हैं। पहली बात तो आपको पता है, मैं अगर इसको आ, इसके अकॉर्डिंग ग्रुप के अकॉर्डिंग बांटूं तो आपका स्कैंडियम कहाँ से स्टार्ट होता है, स्कैंडियम आपका तीसरे ग्रुप से स्टार्ट होता है, ये बल, आप बात भली भांति से जानते हो। कौन से ग्रुप से स्टार्ट होता है स्कैंडियम, तीसरे ग्रुप से स्टार्ट होता है, राइट। अब उसके बाद स्कैंडियम कहाँ से स्टार्ट होता है, तीसरे ग्रुप से। अब स्कैंडियम, इट्रियम, लेंथेनम और ये एक्टिनम, ये तीसरे ग्रुप के हैं। ठीक है, आपको जो ये टेबल याद करा रखी है वो कहाँ से याद करा रखी है, टेबल आपको याद करा रखी है कहाँ से, scandium, titanium, vanadium, chromium, Mn और iron, cobalt, nickel, copper, zinc. ठीक है, ये आपको ट्रिक याद करा रखी है। उसके बाद इधर इट्रियम से लेके कैडमियम तक वाली, उसके बाद लेंथम से लेके आपकी मरकरी वाली, और इसके केस में आपको बता रखा है कि ये कंप्लीट आपकी ट्रिक नहीं है। आपको मैं बता दूं ये जो पीरियड होता है ये आपका फोर्थ पीरियड से स्टार्ट होता है। कहाँ से स्टार्ट होता है? फोर्थ पीरियड से स्टार्ट होता है, राइट। उसके बाद आपका ये कौन सा होता है? ये फोर डी होता है। ये क्या होता है? फाइव डी होता है। ये क्या होता है? सिक्स डी होता है, है ना। और आप पता है इनका जो आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हो वो कहाँ से लिखते हो? एन माइनस वन, जो आपका एन माइनस वन जो होता है आपका डी होता है, ठीक है। उसका जो इसमें से डी है वो एक से लेके दस तक भी मान लो आप, ठीक है। डी क्या होता है? एक से लेके दस तक होता है, ठीक है। ये इसमें इंक्लूड नहीं होगा टेन। और एन एस टू जो भी है इसका, अभी इसका पूरा परफॉर्मा बताते हैं, ये इनकी स्थिति होती है, ठीक है। अपन जो इस टेबल के अंदर जो याद करेंगे वो सबसे ज़्यादा कौन सी चीज़ याद करने वाले हैं? थ्री डी श्रेणी। कौन सी स्टडी करेंगे अपन? थ्री डी श्रेणी पढ़ेंगे, ठीक है, ओके। थ्री डी श्रेणी को अपन पढ़ना चाहते हैं इस टेबल के अंदर, राइट। अब देखो क्या करना है अपने को, scandium, titanium, vanadium, chromium, M N, iron, cobalt, nickel, zinc, इनके बारे में अपन भरपूर जानकारी लेना चाहते हैं। सबसे पहली बात तो ये ही है, ठीक है ना, ठीक है। तो उठा लो कॉपी पेन और इसको नोट डाउन कर लो। पहले तो ये जो ऐसे कैसे डी ब्लॉक बना हुआ है इसको भी आप नोट कर लो, ऐसे कैसे ग्रुप के अंदर। ये बताने की जरूरत है नहीं ये क्या है कहाँ से क्या है। ये आपकी थ्री डी श्रेणी है, ठीक है, और ये आपकी फोर डी श्रेणी है, फाइव डी श्रेणी है। इसमें कौन कौन पाया जाता है ये मैंने ये आगे क्यों किया है आपको बता रखा है कि क्रुसोटियम और रदरफोर्डियम का पंगा था, इसलिए अपन सौ से अधिक परमाणु क्रमांक का आईयूपीएसी नामांकन करते हैं। ये आईयूपीएसी नामांकन था, थोड़ी सी लाइन थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी थी, आप ध्यान दे लेना। ये 104 है, 105 है, ठीक है, ये छः, ये इनको छोड़ो आप, इनसे कोई मतलब नहीं है। अच्छा, यहाँ से जो आपको पता है लेंथेनम और हैपेनियम के बीच में से सत्तावन के बाद अट्ठावन आपका सीरियम से लेकर लुटेशियम पर ख़त्म होता है, और आपका एक्टिनियम के बाद नब्बे जो आपका थोरियम से लोरियम से चालू होता है। अब अपन क्या करने वाले हैं, ये चीज़ अपन जानते थे इलेवंथ क्लास से। अब जो नई चीज़ें स्टार्ट होने वाली हैं वो आप ज़रा गौर से सुनिए और देखिएगा। पहली बात क्या है कि अपन इसके बारे में बात करना चाहते हैं कि वे धातुएँ जिनमें अंतिम इलेक्ट्रॉन डी कक्षक में भरता है, जो वे धातुएँ जिनमें अंतिम इलेक्ट्रॉन कहाँ बढ़ता है, डी कक्षक में बढ़ता है, कंडीशन फर्स्ट, तथा जिनकी किसी भी ऑक्सीकरण अवस्था में डी कक्षक अपूर्ण होता है। ये बहुत बड़ी बात है, ध्यान रखना गाइस, ये बहुत बड़ी बात है। संक्रमण तत्वों की आइडेंटिफिकेशन के लिए ये बहुत बड़ी बात है कि पहली बात तो उनका डी कक्षक में इलेक्ट्रॉन भरना चाहिए, दूसरी बात उनका डी कक्षक अपूर्ण होना चाहिए, यानी कि डी उनका वन से डी नाइन ही होना चाहिए, ठीक है, डी वन से डी नाइन ही होना चाहिए। अगर उसका डी ज़ीरो है और डी टेन है, किसी का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में डी में ज़ीरो इलेक्ट्रॉन या डी में दस इलेक्ट्रॉन है, तो हम उसको हम उसको संक्रमण तत्व नहीं मानते हैं। ध्यान देना बात को, किसी का डी ज़ीरो और डी टेन है, संक्रमण तत्व नहीं मानेंगे। बस जिसका डी वन से लेके डी नाइन तक का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है उसको अपन संक्रमण तत्वों के श्रेणी में लेंगे। ये बहुत बड़ी बात है। संक्रमण तत्व कौन होंगे कौन नहीं होंगे, इसके केस में ये बहुत बड़ी बात है, ध्यान रखना इस बात को, ठीक है। आगे पर अपन सेकंड पॉइंट पढ़ते हैं, जो परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्थाएं प्रदर्शित करते हैं, और इसीलिए ये आपको पता है संक्रमण धातुओं का ये बहुत बड़ा गुणधर्म है, इनका सबसे मुख्य गुण मुख्य गुणधर्म है कि ये परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्थाएं प्रदर्शित करते हैं। इसको भी बहुत अच्छे से नोट डाउन करें आप। जिनका बाह्यतम कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ये अभी बताया कि इनका जो बाह्यतम कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वो एन माइनस वन डी से डी वन से टेन तक होता है और एन एस वन से टू होता है। आपको पता है क्रोमियम और कॉपर के अंदर एक इलेक्ट्रॉन डी में चला जाता है, इसलिए ज़रूरी नहीं होता कि यहाँ पे एस में दो इलेक्ट्रॉन हो, एस में एक इलेक्ट्रॉन भी होता है। और कई कई तो फोर डी में देखना आप एस से दोनों इलेक्ट्रॉन भी चले जाते हैं, ठीक है, वो बताएंगे क्या है क्या नहीं है। अब देखो इसका क्वेश्चन कैसे उठता है। ये मैंने आपको संक्रमण तत्वों की कंडीशन बताई कि संक्रमण तत्व कौन होते हैं जिनका अंतिम इलेक्ट्रॉन डी में भरे, पहली बात, या उनकी किसी भी ऑक्सीकरण अवस्था में डी अपूर्ण हो। और अपूर्ण के लिए मैंने आपको क्या कंडीशन बताई, डी वन से लेके डी नाइन तक। अब ये कैसे निकालते हैं डी वन से डी नाइन, और डी टेन और डी ज़ीरो वाला संक्रमण तत्व नहीं होगा। ये बात समझ में आ रही है। अब क्वेश्चन बड़ा सवाल ये उठता है यहाँ से गाइज, कौन सा बड़ा क्वेश्चन उठता है कि समझाइए कि जेड एन, कैडमियम और मरकरी संक्रमण धातु नहीं होती क्यों, जबकि डी ब्लॉक के हैं, ठीक है, जबकि डी ब्लॉक के हैं, लेकिन फिर भी ये तीनों मेटल्स संक्रमण धातु नहीं है, ऐसा क्यों? आइए इस बात में जानने की कोशिश करते हैं। देखो पहली बात, वे धातुएं जिनमें अंतिम इलेक्ट्रॉन डी कक्षक में भरता है, संक्रमण तत्व होने के लिए क्या क्या है, संक्रमण तत्व होने के लिए मुख्य कंडीशन क्या है, उनका अंतिम इलेक्ट्रॉन डी में आए, पहली बात। एवं जिनकी किसी भी ऑक्सीकरण अवस्था में डी अपूर्ण रहे, जिनकी किसी भी ऑक्सीकरण अवस्था में डी अपूर्ण रहे, संक्रमण धातुएं कहलाती है। ये संक्रमण धातुओं की परिभाषा भी होगी। अब इनके साथ ऐसा क्या हो रहा है गाइज, आप जिंक को जानते हो, कैडमियम को जानते हो और मरकरी को भी जानते हो। जिंक का अंतिम इलेक्ट्रॉन कहाँ जाता है, कोई बता सकता है? जिंक का अंतिम इलेक्ट्रॉन आपको क्या लगता है थ्री डी में बढ़ता है? जिंक का अंतिम इलेक्ट्रॉन कहाँ जाता है, डी में जाता है? नहीं जाता डी में। आपको मैं बता दूं, जिंक से पहले कौन आता है अपने घर में, क्रोमियम आता है। और क्रोमियम को आप अच्छे से जानते हो कि क्रोमियम जिंक से पहले आता है, और क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के केस में आपने खुद जानते हो, अपने हाथों से लिख चुके हो इस बात को कि इसके केस में आपने कई जगह किया है थ्री डी टेन, four S one. याद है इस बात को, three D ten four S one. अब मुझे बताओ जिसका atomic नंबर ट्वेंटी नाइन उनतीस है उसका जो electronic configuration three D ten four S one होता है, तो अब जो जिंक में इलेक्ट्रॉन जाएगा अब वो डी में जाएगा या एस में जाएगा? बताओ बताओ। वो एस में जाएगा, यानी कि जिंक का, कैडमियम का, मरकरी का इलेक्ट्रॉन डी में नहीं गया, इट मीन्स एस में गया। तो हमारी पहली कंडीशन फेल हो गई, यानी कि ये संक्रमण तत्व नहीं है। या फिर अपन कह सकते हैं कि चलो एक और मान लेते बात अपन कि इनका किसी भी ऑक्सीकरण अवस्था में अगर अपूर्ण होता तो जिंक, आपको पता है जिंक की भली भांति आप ऑक्सीकरण अवस्था जानते हो और जिंक अपनी लाइफ में ओनली प्लस टू देता है। तो मान लीजिएगा कि जिंक का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, थ्री डी टेन होगा और फोर एस टू होगा, थ्री डी टेन और फोर एस टू होगा। तो अब मुझे बताओ दो इलेक्ट्रॉन जाएंगे वो कहाँ से जाएंगे, फोर एस से। तो जिंक में थ्री डी टेन ही रहेगा और थ्री डी टेन, अब मैंने आपको बताया कि किसी के अंदर अगर थ्री डी टेन, क्योंकि आपको पता है जेड एन का परमाणु क्रमांक तीस होता है और electronic configuration four S two three D ten होगा। क्या होगा, four S two three D ten. तो दो इलेक्ट्रॉन जब जाएंगे तो एस से जाएंगे, डी में कितने बचे, टेन इलेक्ट्रॉन बचे। और जस्ट आपको अभी बताया कि जिसके अंदर डी ज़ीरो और डी टेन है वो संक्रमण तत्व नहीं होगा। तो जाहिर सी बात है कि जिंक किसी भी कंडीशन में ना तो ये ऑक्सीकरण अवस्था में और ना इसका अंतिम इलेक्ट्रॉन डी में आया, तो हम कैसे बोल दें कि जिंक संक्रमण तत्व है, यानी कि जिंक संक्रमण तत्व नहीं है जबकि डी ब्लॉक में है। तो इस बात को अच्छे से ध्यान रखो, ये वाली बात आप अच्छे से ध्यान रखो गाइस की संक्रमण तत्व कहते किसे हैं। ढेर सारे एग्जाम्पल देंगे इनके कि वे धातुएं जिनका अंतिम इलेक्ट्रॉन डी कक्षक में भरता है, पहली कंडीशन, या फिर उनकी किसी भी ऑक्सीकरण अवस्था में डी कक्षक का पूर्ण होता है, वही संक्रमण धातु होते हैं। तो इनके आंसर में क्या लिखेंगे कि जेड एन, कैडमियम और आपका मरकरी में अंतिम इलेक्ट्रॉन क्रमश से, अभी बताया कि इनका अंतिम इलेक्ट्रॉन डी में नहीं गया था, कहाँ गया था, फोर एस में गया था। ऐसे ही आपके कैडमियम का फाइव एस में जाएगा, ऐसे ही आपके मरकरी का सिक्स एस में जाएगा, भरता है। ये केवल प्लस दो ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करते हैं, तो electron four S, five S और सिक्स एस से ही गायब होंगे, यानी कि इनका उस कंडीशन में भी इनका आपका D ten, three D ten, four D ten, five D ten ही कंप्लीट होता है, अतः ये संक्रमण तत्व नहीं होंगे। संक्रमण तत्व कौन होते हैं, जिनका इलेक्ट्रॉन डी में भरता है या फिर उनकी किसी भी ऑक्सीकरण अवस्था में डी वन से लेके डी नाइन तक का इलेक्ट्रॉन आपके पास प्राप्त होता है, तो संक्रमण तत्व है, क्योंकि जो डी वन से लेके डी नाइन तक है वही आपका अपूर्ण कक्षक कहलाएगा। क्या कहलाएगा, अपूर्ण कक्षक कहलाएगा। इस बात को आप भली भांति जानते हो, ठीक है।
अब अपन बात कर लेते हैं संक्रमण तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की, और यही बड़ा रोल है, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ यही है, क्योंकि आपने जब कोऑर्डिनेशन कंपाउंड पढ़ा होगा तो वहाँ पर भी आपको पता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बड़ी ज़रूरत पड़ रही थी, सख्त आवश्यकता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बारे में जानने की। और आपको पता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के केस में अपन ने आपको इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन किसका कैसे निकालना है, ये वाली बात आपको अच्छे से बता रखी है। इसके केस में आप बहुत अच्छे से चीज़ें जानते हो, ठीक है। तो अब बात आती है संक्रमण तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ठीक है, electronic configuration of transition metal. तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अपन कैसे निकालेंगे इनके केस के अंदर, देखो लिख लेना ये टॉपिक, संक्रमण तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, electronic configuration of transition metal elements. ये कॉलम बनाना है आपको, पहले जैसे कि तत्व बनाना है, फिर प्रतीक लिखना है उसका, फिर परमाणु क्रमांक लिखना है और फिर उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाना है। ऐसे आप चार कॉलम बनाओगे कॉपी के अंदर और फिर इनके केस में इनका नाम लिखोगे, इंडेक्स बनाओगे आप इस प्रकार से कॉपी के अंदर। अब ध्यान दो इसको कैसे लिखना है, देखो अभी जैसे मैंने बताया क्या क्या करना है इनका, ये चीज़ें इनके केस में आपको बनानी थी, ठीक है। तो अब जैसे आप जानते हो ये मैंने नाम लिख रखे हैं इधर, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper और जिंक आपको दिखाई नहीं दे रहे, बट मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अब ध्यान दो इधर कैसे क्या करना था आपको, जैसे, जैसे इतना तो आप जानते हो कि स्कैंडियम का atomic नंबर 21 होता है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को अपन ने लिखा था कि ये स्मार्ट इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, कि इसको अपन ए आर यानी कि ऑर्गन तक, ये ब्रैकेट बंद का मतलब है ऑर्गन तक इलेक्ट्रॉन भर गए, फोर एस टू और थ्री डी वन। टाइटेनियम का ट्वेंटी टू है यानी कि फोर एस टू और थ्री डी टू, ऐसे ही आपके इस वेनेडियम का थ्री डी थ्री। लेकिन क्रोमियम के केस में कुछ महाभारत चालू हो जाती है, और वो क्या थी क्रोमियम के केस में कि होना तो क्या चाहिए था थ्री डी फोर, बट हो क्या रहा है three D five, because half filled, और half filled is the more stable, ठीक है। तो ये हाफ फील्ड यानी कि अर्धपूर्ण विन्यास के अतिरिक्त स्थायित्व के कारण ऐसा हुआ है, इसका एक्सप्लेनेशन नीचे और अधिक होगा, ठीक है। फिर इलेक्ट्रॉन कहाँ गया, इलेक्ट्रॉन गया ये फोर एस में, कहाँ गया इलेक्ट्रॉन फोर एस में, और एम एन वापस से थ्री डी फाइव, फिर ये three D six, three D seven, three D eight, और इस प्रकार आपका कॉपर ये पंगा फिर कर जाता है, और कॉपर के साथ होना चाहिए था three D nine, but three D ten full filled यानी कि पूर्ण पूरित टॉप हाईएस्ट स्टेबिलिटी, ठीक है। समझ गए बात को आप, मेरी फीलिंग्स को। इस प्रकार ये इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास रहा। और जिंक तो आपको पता है, जिंक तो जिंक है भैया, four S two three D ten, इस बात को बच्चे बच्चे जानते हैं, आप भी जानते होंगे आई होप, ठीक है। अब ध्यान दो, अब इनका एक्सप्लेनेशन है कि क्यों क्या कैसे हुआ, ये मैंने आपको इलेवंथ में भी लिखा रखा है, नोट डाउन करा रखा है, आप इसको यहाँ पर भी एक बार समझ लो और लिख भी लेना, बहुत अच्छा रहेगा आपके स्वास्थ्य के लिए, ठीक है। अब ध्यान दो, थ्री डी श्रेणी में क्रोमियम और कॉपर, थ्री डी श्रेणी में क्रोमियम और कॉपर ये भूल जाते हैं आगे कॉलेज तो कि नहीं पता इस बात का, और आप भी फ्लो फ्लो के अंदर जब तक बात पता होती है, एक दो दिन कानों में रहती है तब तक याद रहता है, और वरना फिर अचानक से क्रोमियम और कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आ जाता है तो तुरंत हिसाब लगा के आप वही काम करते हो जो मतलब हाफ फील्ड और पूर्ण फील्ड वाली बातें याद ही नहीं रहती हैं। ठीक है, तो इस बात को फिर से रिपीट कर रहा हूँ मैं। क्रोमियम और कॉपर का बाह्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्रम से four S one three D five है, four S one three D five है, इसका four S one three D ten है। थ्री डी टेन ये किसका है, कॉपर का, और ये किसका है, क्रोमियम का। ठीक है, जो अर्धपूर्ण और पूर्ण पूरित कक्षकों के अधिक स्थायित्व के कारण वास्तव में कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होना चाहिए था, four S three D four और फोर एस टू होना चाहिए था क्रोमियम का, लेकिन थ्री डी और फोर एस कक्षकों की ऊर्जाएँ लगभग समान होने के कारण इनका एक इलेक्ट्रॉन आसानी से अंतर परिवर्तन हो जाता है, इंटर कन्वर्ट हो जाता है, तथा अर्धपूर्ण कक्षकों का अधिक स्थायित्व के कारण ऐसा दुस्साहस करने की कोशिश करता है और क्रोमियम के पास four S one three D five की फीलिंग आती है जो कि एक ज़्यादा स्थायी होता है। ठीक है, इनका खुद का घरेलू मामला था कि एक इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट कर दो तो हमारा भी काम हो जाएगा, हम स्थायी हो जाएँगे, आपको क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, इसी प्रकार, इसी प्रकार सेम इसी प्रकार कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास three D nine four S two होना चाहिए था, चाहिए था, लेकिन होता नहीं है भैया। फोर एस से एक इलेक्ट्रॉन थ्री डी में चला जाता है और उसको पूर्ण पूर्ण यानी कि उसको फुल फील्ड इसका विन्यास पूर्ण पूरित हो जाता है जो कि अधिक स्थायी होता है। हम इस बात को अच्छे से जानते हैं। अतः कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी हमारी नज़र में क्या हो गया, four S one three D ten हो गया, हो गया तो हो गया। ठीक है, तो ये वाली बातें अपन यहाँ पे इसको आज को समझने की कोशिश करते हैं इन चीज़ों के केस में। तो आगे फिर ये तो सिर्फ और सिर्फ हम इस चीज़ के बारे में जानने की कोशिश की है। अब बात प्रश्न ये उठता है कि इस चैप्टर में क्या हम ऐसी चीज़ें पढ़ेंगे, यहाँ तक की चीज़ों में भी जैसे क्रोमियम और कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का क्वेश्चन बन चुका है कि क्रोमियम और कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है, या इनमें से पूछ सकते हैं, या फिर संक्रमण तत्व है या नहीं है, इस प्रकार के क्वेश्चन यहाँ से सवाल उठने का चांस बन गए हैं। अब तक भी क्वेश्चन खूब बन चुके हैं उस, उस, इन पेजों में से। अब अपना नया टॉपिक आता है प्रथम संक्रमण श्रेणी के तत्वों के गुणधर्मों में सामान्य प्रवृत्तियाँ, जनरल नेचर, सामान्य नेचर इनका क्या है, यानी कि जो फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज है उनके एलिमेंट्स की जो एक नेचर है, प्रॉपर्टीज़ है, वो प्रॉपर्टीज़ क्या है। इस प्रॉपर्टीज़ के केस में अपन क्या करने वाले हैं नया पुराना, वो बात हमारे दिमाग में अब समझ में आना नहीं चाहिए।
तो सबसे पहले अपन सवाल खड़ा करते हैं, जैसे कि आपने एस ब्लॉक और पी ब्लॉक पढ़ के आए हो, उसी प्रकार हम यहाँ पर भी कई अजीब गरीब क्वेश्चन करेंगे और वो करके रहेंगे। जैसे कि हमारा पहला ही क्वेश्चन है आपसे इनके मामलों में कि परमाणुवीय तथा आयनिक त्रिज्या, जो एक ही बात होती है, चाहे आप परमाणु त्रिज्या की बात करो चाहे आयनिक त्रिज्या की बात करो, त्रिज्या तो त्रिज्या होती है। आयनिक त्रिज्या में अब आपको पता है कि जितना पॉजिटिव चार्ज होता है उसकी आयनिक त्रिज्या उतनी कम हो जाती है, है ना। तो परमाणु त्रिज्या और आयनिक त्रिज्या का थोड़ा सा केस अलग होता है, बाकी त्रिज्या तो त्रिज्या होती है, और त्रिज्या क्या होती है आप जानते हो, ठीक है। ये बात बचपन में करा रखी है आपको, ठीक है। अब बात ध्यान से सुनना, यहाँ पे जरा गौर से सुनना इस बात को। आप टॉपिक पहला ही लेंगे अपन, टॉपिक इसका पहला ही लेंगे परमाणु तथा आयनिक त्रिज्या, atomic and ionic radius. हम जानते हैं पहली बात क्या, किसी परमाणु, किसी परमाणु या आयन के बाह्यतम इलेक्ट्रॉनिक, बाह्यतम इलेक्ट्रॉन और नाभिक के मध्य की दूरी परमाणु या आयनिक त्रिज्या कहलाती है। ये बात आप जानते हो भली बात ही। भाई त्रिज्या क्या है, त्रिज्या क्या है, नाभिक से बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन के जो बीच की दूरी है वो त्रिज्या है। व्यास का आधा, डायमीटर का हाफ त्रिज्या होता है, इस बात को अपन जानते हैं, ठीक है। अब ये वाली बात अभी हम इलेवन से भली भांति प्रकार से जानते हैं कि जो धनायनों की, धनायनों की त्रिज्या उनके परमाणु से सदैव कम होती है। धनायनों की त्रिज्या है ना, धनायनों की त्रिज्या यानी कि जैसे कि आप अच्छे से जानते हो जो Na प्लस है उसकी त्रिज्या Na से कम है, इसकी त्रिज्या Na से कम है क्योंकि यहाँ पे जेड इफेक्ट इंक्रीज हो जाता है और इसका आकार थोड़ा सा छोटा हो जाता है, इस बात को अपन जानते हैं, कोई दिक्कत नहीं। धनायनों में जेड इफेक्ट प्रभावी नाभिक आवेश ज़्यादा होता है, इसलिए ऐसा काम हो जाता है। और आपको पता है प्रभावी नाभिक के आवेश से ही हम त्रिज्या की कैलकुलेशन करते हैं। प्रभावी नाभिक के आवेश का नॉलेज अपने दिमाग में होगा तभी हम त्रिज्या के बारे में सवाल बता पाएंगे और हमारे पास जवाब होंगे, और वो भी ढेर सारे जवाब होंगे। आगे बात समझ में। फिर से हम आपको रुक करा रहे हैं कुछ नई चीज़ों का, जैसे कि श्रेणी में, श्रेणी मतलब यहाँ श्रेणी में, श्रेणी श्रेणी बोलूँगा मैं बार बार, पक मत जाना। श्रेणी का मतलब है हम स्कैंडियम से लेके जिंक तक के atomic नंबर की बात कर रहे हैं। हमने एस ब्लॉक और पी ब्लॉक पढ़ा था, वो ऐसे ग्रुप में पढ़ा था ऊपर से नीचे, इसको ऊपर से नीचे नहीं पढ़ना है, इसको श्रेणी में पढ़ना है, इस बात को ध्यान रखना। मैं श्रेणी क्या बोल रहा हूँ यहाँ पे ओनली फॉर अपने इस सिलेबस के अंदर ओनली फॉर थ्री डी श्रेणी, और थ्री डी श्रेणी में टेन एलिमेंट जो थे वो मैंने आपको अभी दिखा दिए, उनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी मैंने दिखा दिया, और वो कौन से थ्री डी टेन मतलब थ्री डी के दस तत्व हैं स्कैंडियम से लेके जिंक के तक के तत्व हैं। और हम अभी भी सब कुछ जो बातें कर रहे हैं, जो चर्चा कर रहे हैं, स्कैंडियम से लेके जिंक तक के दस तत्वों की बात कर रहे हैं, उसी के परमाणु त्रिज्या और उसी की आयनिक त्रिज्याओं की अपन यहाँ पे बात कर रहे हैं। ये वाली बात आप दिमाग में बैठा लेना, ठीक है। तो जो श्रेणी थी हमारी वो यही थी कि श्रेणी में बाएं से दाएँ बढ़ने पर, बाएँ से दाएँ बढ़ने पर, यानी कि स्कैंडियम से जिंक की ओर चलने पर पहले आकार में कमी आती है, फिर आकार लगभग समान होता है और अंत में आकार पुनः बढ़ जाता है। अब देखो परिवर्तन कैसे कैसे सामने आ रहे हैं। क्या यानी कि यहाँ पे कोई परिवर्तन जो है क्रमिक परिवर्तन नहीं है। क्रमिक का मतलब यहाँ जो चेंजेज हो रहे हैं, जैसे हम पी ब्लॉक में और एस ब्लॉक में ऊपर से नीचे जो बातें करते थे लगभग लगभग ये करते थे कि ऊपर से नीचे आकार बढ़ जाएगा, ये कम हो जाएगा, वो ज़्यादा हो जाएगा, ये त्रिज्या वो त्रिज्या। अब यहाँ पे आकार का फंडाई अगर ऐसा पड़ रहा है तो आप सोच लेना यहाँ पे त्रिज्या का, यहाँ पे आपकी विद्युत ऋणता का, यहाँ पे आपकी इलेक्ट्रॉन बंधुता का, सब कुछ का फंडे के साथ अब यही होने वाला है। बस आप ज़रा धैर्य रखें और इस परमाणु आकार के फंडे को समझने की कोशिश करें। मैं कोशिश करता हूँ आपको हर चीज़ समझाने की, बट आप इसके केस में ये जो, अ, मतलब कि इसका जो आ, अ, मतलब जो आकार का एक क्रम है वो निश्चित क्रम क्यों नहीं है, आकार का क्रम निश्चित क्यों नहीं आया यहाँ पे, इस बात को ज़रा आप समझने की कोशिश करिए, दिल थाम के बैठिए। पहली बात आप जानते हो एक बात तो इलेवेंथ क्लास से ही कि जो नाभिकीय आवेश होता है, जो नाभिकीय आवेश होता है अगर वो ज़्यादा है और परिरक्षण प्रभाव कम है तो आकार आपको पता है घटता है, यानी कि नाभिकीय आवेश जब ज़्यादा होता है तो आकार में कमी आती है, ठीक है। लेकिन परिरक्षण प्रभाव ज़्यादा हो और नाभिकीय आवेश कम हो, परिरक्षण प्रभाव का क्या मतलब होता है कि एक तरह से परिरक्षण प्रभाव आप समझते हो, परिरक्षण प्रभाव क्या है, एक तरह से जैसे कि मान लो नाभिक और बाह्यतम कोश के जो इलेक्ट्रॉन है उनको जो आपके मिडल यानी कि जो बीच के आंतरिक कोश हैं वो उनको रिपेल करते हैं या प्रतिकर्षण करते हैं, यानी कि जब इलेक्ट्रॉनों में युग्मन होना लगता है तब ये परिरक्षण प्रभाव बढ़ता चला जाता है। अब देखो क्या बात थी, इस बात को आप अच्छे से समझने की कोशिश करोगे मेरे हिसाब से, जैसे मैंने आपको दो बातें बताई। अब देखो होता क्या है केस में, इसके केस में हुआ क्या है, मैंने ये वाली जो बात आपको शॉर्टकट में समझा दी है कि नाभिकीय आवेश ज़्यादा होता है तो परिरक्षण प्रभाव कम है तो आकार घटता है, और नाभिकीय आवेश कम और परिरक्षण प्रभाव ज़्यादा है तो आकार बढ़ता है। अब इस श्रेणी में क्या है और क्या नहीं है, बात को ध्यान से सुनना। जो मैं कह रहा हूँ, स्कैंडियम से लेकर क्रोमियम तक आकार में कमी आती है, स्कैंडियम से लेकर क्रोमियम तक आकार में कमी आई और, और फिर क्रोमियम और एमएन लगभग बराबर, क्रोमियम और एमएन का आकार लगभग बराबर है और एमएन से जिंक तक पुनः वृद्धि होती है क्योंकि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षण होता है। अब ये वाली बात तो थोड़ी चक्कर पड़ गई। मैंने क्या लिखा है यहाँ पे कि स्कैंडियम से क्रोमियम तक आकार में कमी आई, और क्रोमियम और एमएन में लगभग बराबर सा, लगभग बराबर सा, ये कह सकते हो आप। और एमएन से लेके जिंक तक आकार में वृद्धि हुई, जबकि हम बचपन से क्या पढ़ते आए हैं सर? आप हमको बचपन से गलत पढ़ाते आए हो। फिर आप तो कहते हो कि बाएँ से दाएँ चलते हैं तो आकार में कमी आती है, फिर यहाँ आप ऐसे क्यों कह रहे हो कि पहले आकार में कमी आएगी फिर आकार बढ़ जाएगा? ऐसा क्यों कर रहे हो सर हमारे साथ? है ये ऐसा क्वेश्चन नहीं उठता आपके दिमाग में? बोले सर आप उस टाइम गलत बोलते थे फिर, और आज सही बोल रहे हो या आज गलत बोल रहे हो, समझ में नहीं आया। ठीक है, ध्यान दो बात को, कोशिश करेंगे इस बात को समझाने की। सपोज दैट, सपोज दैट आप ये बात मुझे समझा दो कि डी में इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, सॉरी कक्षक कितने होते हैं, पाँच होते हैं। अगर मैं डी वन की बात करूं, किसकी बात करूंगा, डी वन की बात करूं, ठीक है, डी वन की बात करूं तो मेरे को एक इलेक्ट्रॉन, अगर ये थ्री डी है आपका और थ्री डी में वन है तो मैं एक इलेक्ट्रॉन कहाँ भरूंगा, यहाँ पे भरूंगा। अगर डी टू यानी कि मैं स्कैंडियम के बाद टाइटेनियम की बात करता हूँ तो दूसरा इलेक्ट्रॉन कहाँ भरूंगा, यहाँ पे। टाइटेनियम के बाद वेनेडियम की बात करूँ तो इलेक्ट्रॉन कहाँ भरूंगा, यहाँ पे। और क्रोमियम की बात करूँ तो इलेक्ट्रॉन कहाँ भरूंगा, यहाँ पे दो भरूंगा, क्योंकि क्रोमियम में क्या होता है, थ्री डी फाइव होता है। क्रोमियम में क्या होता है, थ्री डी फाइव। अब मुझे ये बात जरा गौर से समझाओ कि हम स्कैंडियम से क्रोमियम तक आए तो अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या धड़ाधड़ बढ़ रही थी, यानी कि एक के बाद एक और एक के बाद दो भी बढ़ रही थी, राइट राइट आगे बात समझ में, यानी कि आप क्रोमियम तक आते आते, मैंने कहा ना यहाँ पे लिखा है स्कैंडियम से क्रोमियम तक आकार में कमी आती है, तो मैं उसी बात को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि स्कैंडियम से क्रोमियम तक आकार में कमी क्यों आई, और फिर मैं उस बात को भी समझाऊंगा कि क्रोमियम और एमएन में आकार लगभग बराबर क्यों रहा, और उस बात को भी समझाऊंगा कि एमएन से जिंक तक जाने में फिर से आकार में वृद्धि का कारण क्या रहा होगा। ठीक है, तो समझने की कोशिश करो। स्कैंडियम से क्रोमियम तक एक चीज में वृद्धि हो रही है, किसमें, अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या में लगातार वृद्धि हो रही है। आपके सामने मैं भर के बताया, आप स्कैंडियम के लिए भरते तो एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन था, आप, आप स्कैंडियम के बाद टाइटेनियम के लिए भरते तो दो वेनेडियम और क्रोमियम में तो पांचों के पांचों अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हो गए, हो गए पांचों के पांचों इलेक्ट्रॉन क्या हो गए, अयुग्मित हो गए, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए। तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बढ़ते हैं तो फिर आकार में कमी आती है, ठीक है। लेकिन जैसे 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 मैं एमएन की बात करता तो शायद एमएन में भी यही आपके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता, क्योंकि एमएन में जो इलेक्ट्रॉन बढ़ता ना वो फोर एस टू में बढ़ता, ना कि डी में बढ़ता, क्योंकि एमएन के अंदर इलेक्ट्रॉन एस में नहीं, सॉरी डी में नहीं, एस में जाता है। तो एमएन के अंदर भी यही व्यवस्था होती, यानी क्रोमियम और एमएन में लगभग यही व्यवस्था थी। तो हम ये भी कह देते हैं कि क्रोमियम और एमएन तो लगभग समान है, लेकिन मैंने ये बात बोली कि एमएन से जिंक तक आकार में वृद्धि होती है, वो क्यों बोला? अब देखो, जैसे ही आयरन आया, उसका थ्री डी सिक्स आया और अब अब आप इस बात को जान गए कि थ्री डी सिक्स में इलेक्ट्रॉन यहाँ भर जाएगा, यहाँ भर जाएगा मतलब इलेक्ट्रॉनों में युग्मन हो गया। और युग्मन आप जानते हो एक कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन का आना, युग्मन का होना, यानी कि प्रतिकर्षण चालू हो जाता है, परिरक्षण प्रवाह में वृद्धि चालू हो जाती है। इट मीन्स अब धीरे धीरे कोबाल्ट में पेयरिंग हो गया, निकल में पेयरिंग हो गया, और कॉपर में आते आते तो सारे के सारे पेयरिंग हो गए। जिंक तो पहले से ही इनका युग्मन मिला। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि आयरन के बाद या एमएन के बाद आयरन से ही आयरन, कोबाल्ट, निकल, कॉपर और जिंक में इलेक्ट्रॉन युग्मित होते हैं, इलेक्ट्रॉन युग्मित होने लग जाते हैं। और जैसे जैसे युग्मन बढ़ता है वैसे वैसे प्रतिकर्षण बढ़ता है, वैसे वैसे क्या बढ़ता है? प्रतिकर्षण बढ़ता है। तो प्रतिकर्षण बढ़ेगा, इट मीन्स परिरक्षण प्रभाव बढ़ेगा। और मैंने जस्ट आपको थोड़ी देर पहले यही बात समझाने की कोशिश की थी यहाँ पे कि परिरक्षण प्रभाव बढ़ेगा, परिरक्षण प्रभाव बढ़ेगा तो आकार बढ़ेगा, और परिरक्षण प्रभाव कम होगा तो आकार घटेगा। तो आगे बात समझ में, क्यों क्यों हम इस चीज़ को समझने की कोशिश करें आज, कौन सी चीज़ को समझे कि स्कैंडियम से लेके क्रोमियम तक आकार में वृद्धि होगी और क्रोमियम और एमएन में लगभग बराबरी होगी, और एमएन के बाद पुनः आकार में वृद्धि होगी। तो सारे क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन आयनन विभव, आयनन एंथैल्पी, इलेक्ट्रॉन बंधुता, विद्युत ऋणता, सारे केस इसी आकार से सोल्व होते हैं। ये वाली बात आप अच्छे से जानते हो, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। कल और हम इसके और हम इसके आयनन ऊर्जा, आयनन विभव, आकार, रंग, चुंबकीय गुण, अंतराकाशीय यौगिक, बहुत सारी इसकी ढेर सारी आपके सामने प्रस्तुति करेंगे। तब तक के लिए हमें चाहिए आपसे विदा। Okay, thank you so much guys.